इस धर्ती पर अंगिनत है उत्था हुए, पर इतिहास ने उन्हें दो ही नाम दिये, विजित या पराजित, पानी पत की लड़ाई एक ऐसी लड़ाई हुई, जिसे इतिहास भी विजया पराजाय में नालाद सका, पानी पत की तीसरी लड़ाई, जिसे मैंने अपनी आखों से देखा, स्त्री की लाद से निकल कर, रण भूमी में तप कर, मैं भी उस तूफान के साथ-साथ पह रहे थी, जो दुश्मनों को उखाड फेकने निकला था, सदाशिव राव भाव, मेरा राया, इस यूद की शिर पश्चमी अफगान सीमा पर अटक के किले तक मराठा सम्राजे पहला हुआ था, अगर किसी को हम हरा नहीं सके थे, तो वो थी हमारी ही पडोस की निसामशाही, जिसका मुख्यगर था, उत्किरी का किला, जिसे मराठों ने खेड लिया था, अर्वा! थागो! तोपे पीशे लो! पीशे लो! पीशे लो! पीशे लो तोपे! तोपे! चालिस की चालिस तोपे! दो एकाई उपार! दीजिरो! और हमें कितनी देर इंतजार करना पड़ेगा, शंशेर! सदाशिव ने कहा है, जब तक किले पर मशाल ना दिखाई दे तब तक तोपे चलती रहनी चाले! मैंने सदाशिव से कहा था, उद्गिरी के इस किले पर हम छापामार युद नहीं कर सकते, लेकि नहीं है, उसे अपने मन मानी करनी ही थी! रागो बादा, कुचे सदाशिव से पर विश्वासे! तुोती बाद यून! जए मावारी ! जए मावारी ! झाल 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 प्र आपक्तुछाए श्राइब रखें तुम पीछे से मुक्याद सब्सक्राइब करें तुम पीछे से मुक्याद लार के आंगर में पहुंचों मैं यह से जाता हूं, गोट सवार सेना को इशारा कर दो, हमें जल से जल मुख्य दवार खुल ला, जार, वेर कमी आए, जला, बेर कमी आए, जला, बशाल जल गई, बशाल जल गई, तुफान तयार! हगज़! बशाल, जला! इस पर भरोसा नहीं कर सकते हम यह लोग अपनी वफादारी पलटने के लिए ही जाने जाते हैं एक आदमी अच्छा है या बुरा हो सकता है रागोबा इसमें पूरी कौम को दोष्ट देना ठीक नहीं है और वैसे भी रागोबा कोई ऐसी कौम बताओ जसमें गद्दार नहीं होए इसकी यह तोप है यह मिल गई है तो यह क्यों चाहिए इनके बिना यह तोप है हमारी किस क आपका यही फैसला जब कल गलत साबित होगा तब नाना साहिब आको कभी शमा नहीं करेंगे कर दो आपन भी जना जो कि अपने जो नायजी को प्राइब आपना लिए इंग नायजी जय को जो हम उलेजे के लिए जाजी हिसलिएंग भी घगारू। वालसे, हैंशा माजूने हम ऊपिंगे मोम और ब कर भावाति है सुवाकत करती है का एक आम आदमी किसी कासका सुवाकत महुर सकता है ऑल कियो नही है कर सकता है एकड़े बगा एक बगा एकल एकले इंगल हिलो मत राया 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 मत का वे तुझा राय नहीं है अभी तक हरे दिवा तुम्हे तो जोट पाज जी है कुछ कास नहीं है जब कोई वीर योधा रण भूमी से लोटता है, तो वो अपने घावों और मन में उठे भावों को छेपाने की कोशिच करता है, लेकिन उससे कैसे चिपा सकता है, जिसकी आंखे उसे आरपार देख सकते हैं। आजी, कशिया है, सदाशी, मैं महाद्वार तक नहीं आ सके, मेरी तब्याद, कोई बात नहीं आजी, नमस्कार करता हूँ, जीते रहु, दीर गायो भवा, ये, संबढ़ू, हम जीत गए आजी, हम विजय हुए, निजाम शाही संब्ख नहीं है, मुझे बिश्वास था, आज तक तुम कभी हार के वापस नहीं आए, भानू, जी आजी सहे, वैद्य को बुलाओ, जी आजी सहे, आजी, तुम्हारे पिता जी कहा करते थे, सूर्मा वही है बड़े, जो हर हाल में लड़े, सरह थीली पर लेकर चले, धर्म उनका है वीर्ता, कर्म उनका है वीर्ता, जीत या हार होगी, ये सोचते नहीं, सही कहते थे, प्रणाम आजी सहे, आजी में ये तुम्हारे, अरे, मरहमपट्टी करवाय बिना मज जाना, तुझे पारवेती याद है, अब ये छोटी राज बैद बन गई है, अपने पिता से भी आगे, आपको इस महांजीर की बदाई, हाओ साहेड, तन्यवाद, कुद्ही लागया, तुम और वाइद्या, क्यों, एक लड़की वाइते नहीं बन सकती, आसा कायदा है का? आहीं नहीं, बिल्कुल बन सकती है लेकिन जब हम पिछली बार मिले थे, तभी तो नहीं थी पिछली बार हम दो साल, तीन महीने और अठारा दिन पहले मिले थे आहीती है अरे, जल्दी करो, इसे गडेश दर्वार में हाजिर होना है हो, हो आज ही, साहिप जालव जालव भाव साहिप आपको दिन में दो बार पत्ती कराने आना पड़ेगा मेरे पस भाडू आपको दिन में दिखाए गए शोरी के लिए पेश्वा के भाई श्री मंतर गुनाच्राव का अभिनादर करती है और अब जन्मानित किया जाता है काका यह आपके लिए विश्वास श्री मंतर अब मैं पेश करना चाहूंगा निजाम शाही के सिप्यस अलार तो खाना सदर इबराहिम खान गार्दी को जो आज से पेश्वाओं के सेवा में आ गए है श्री मंतर अब जब निजाम की खिद्मत की और कभी भी उनका साथ नहीं छोड़ा अब जब निजाम शाही नहीं बची तो मैं इबराहिम खान गार्दी पेश्वास सल्तनत के लिए अपनी वफादारी की कसम खाता हूँ इनोंने वो काम करके दिखाया है जो हम में से कोई पेश्वा नहीं कर पाया। दक्षिन को मुक्त करना हमारे प्यारे छत्रपती शिवाजी महाराज का अधूरा सपना था उनके गुजर जाने के 80 साल बाद आज हम निजाम को गुद्णों पर ले आए पिता श्री इसी खुशी में क्या एक महुच्ण नहीं होना चाहिए अब हम पूरे हिंदुस्तान के शासक बन गए हैं बेशक महुच्ण सब होना चाहिए हमारे पूना के बाहर के सारे स्यनापति और प्रमुख राया शस्त्र पूजन के समय आपने पेश्व तलबर सदाशिव को क्यों दी वो ऐसा करने की क्या जरूरत थी अब सदाशिव को इतना मान क्यों दे रहे हैं क्योंकि उसी ने तो दिजाम शाही को जड़ से मटाया है तुम्हें परशानी क्या है अपने आपको पेश्वा समझने लगा है वो उद्गीरी में एक मुसल्मान सर्दार को राघोबा सहमिश्व के बिना ही भरती कर लिया उसने वह मुसल्मान सर्दार हिंदोस्तान का सर्वश्रेष्त तोची है छट्रपति शिवाजी माराज की सेना में मुसल्मान भी राया राया आप बात को समझ ही नहीं रही रहा है सदाशिव को हर कदम हमेशा मराथा सामराजय के हिठ सभाथ में हो गया और वह मराथा सामराजय के हिठ सवेम पेश्वा बन बैठा तब क्या होगा हमारी विश्वास का रागुबा पहले ही मेरे जी का जंजाल है और अब सदाशिप मुझे पूरा भरोसा है उसकी निश्था पर तुभारे बेटे पर वो अपनी जान छिड़कता है और विश्वास भी उसे उतना ही प्यार करता है विश यह भी मैं बताँ पेश्वा आप है कि मैं इतने युद्धो की कर्स का भार हमारे सामराजय को आर्थिक संकट में डाल रहा है जी सो तो है तुम बुद्धिमान हो विश्वस्निया हो और लोगों से काम लेना जानते हो यह तुम ही कर सकते हो मुझे करना क्या होगा यह तो कि मैं तुम्हें थन मंत्री तैनाज करता हूँ था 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 और मेरा काम कौन करेगा वह यह अच्छा सुझाओ है राया आपके इस निर्ने से सदाशिव यहीं पूने में रहेंगे और फेर राजदानी की सुरक्षा के लिए एक बल्शाली योद्धा चाहिए रागोबा पादी तो है एक से भले दो गुनों ची आपको सारी जानकरी दे देंगे जब निर्ना इलिया ही जा चुका श्रीमंत तो मैं आख्या का पालन करूंगा यह तो अच्छा हुआ अब मैं आप से यूद कौशल भी सीख पाऊंगा और आप पंदरासौ सूरे नमस्कार कैसे करते हैं यह भी सीखूंगा मैं यह थे अरे देवा साथ फेरे लेने के बाद मैं पहुची गई तुम तक सुनाय तुम्हे धन्मंत्री बना दिया है परसालव मेरा मन कहता है कि तुम यह काम भी ने पुरता से करोगे खरसांगो मुझे तो बड़ा ही सुकुन मिला जब सुनो यूथ में है जी अब कम से कम तुम यह तो दिखोगे वो कहते है ना आप एक योद्धा को उसके तलवार से अलग नहीं कर संगे यह मुझ से बहतर कौन जानता है तुम्हे जो कोश़चे कर रही हो ना पारवती मत करो साथ नहीं वले सब्तर सीडिया चड़कर तो मुझ तक बहुचो मेरे जीवन में साथ फेरे नहीं है संजद कसा नहीं तुला संजद सका है अब दूर तुम्हारे हाथ में नहीं है मैंने बहुत अपस्या की है करेश्वरी देवी के एक सव आठ उपवास रखे है मैंने माइती है अब मैं तुम्हें कहीं और जाने नहीं दूंगी देखना तो मेरे हो जाओगे वो दिन दूर नहीं ता खाओ खाओ पर ऐला लगला है अब क्या तभ ही मिलो कि जब अग्ला खाओ लगेगा भार जाला परवती आता बासकर परवती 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 सदाशिव के साथ हम लगता है क्मामूली राज्यवध्य पेश्वक्ती रानी बनने के सपने बून रही है होई का मेरे रहते नहीं हो पाएगा मराथा राज्यों के बाहर से कितनी रख्माती जो रियासते हमारे आधीन हैं वो एक चौथा ही देती हैं लेकिन उत्तरदिशा में कई ऐसे हैं जो रोज नए-नए बहाने बनाते हैं और एक धेला तक नहीं देते उन्हें तदकाल पत्र बेच का अंतिन चेतावनी दी जाए अस्ताक्षर में ही करूंगा एक देंदार कुछ जाधा ही उद्धन्ड हो रहा है श्रीमंद उसकी रकम भी सबसे जाधा है कौन है वो नजीब उद्धौला मुगलो का मीर बक्षी हां लेकिन वो रहता है दो आपके इलाखे में गंगा यमुना के बीच रोईलाबाद के किले में कितने ही पत्र भेजने के बावजूद वो अपनी देंदारी पूरी नहीं कर रहा है ताल जाता है सामदाम का इस्तमाल कर लिया अब दंड का समय आ गया है आप तो यहां है दंड कैसे देंगे हम दत्ता जी शिंदे जी को भेज सकते हैं उत्तर में हमारे सबसे बड़े सरदार है दत्ता जी बहाब न मुगलों के लिए जारी किया जाए जी श्रीमन और इस एहमधिया करार के मुताबिक मुगलिया सल्तनत को अगर मराठाओं की ओर से अक्रमन कारियों से अपनी सुरक्षा जारी रखनी है तो आपको एक चौथाई की रकम अदा करनी होगी जो कि आपने अभी तक नहीं की परार की इजद की जाएगी आलम पना आप इन मराठाओं की धौसपट्टे में मताईए हैं अम इने अजीब रुक जाओ नजीब रुक जाओ इतने उतावली मत दिखाओ फर्मान अभी तक खत नहीं हुआ है और नजीब दौला की नाव फर्मानी को देखते हुए उसे मुगल दर्बार में मीर बक्ष के आओदे से इसी वक्त बेदखल किया जाता है दस्तखत सदाशीव राव भाव पेश्वाग दस्तश दौला कि उस्तश राव एला जाता है मराठों की तिजुरत की मुझे हटा दिया है हम क्या करते हैं आखिर हमें भी तो उनकी सरपरस्ती की सरूरत है जहां बना इसका मतलब यह नहीं कि यह हम पर हुकुमत चला सके उनी की शेह पे यह इमाद इतना फुदक रहा है उसकी हिम्मत आपसे इस तरह पेशा रहा है देख उसी शाही खुन की बदूलत तो जिन्दा है हम अस तक जहां पना इसे मात को सजा देनी होगी कौन देगा उसे सजा उसके सर पर मराठों का हाथ है और मराठों की खिलाफ जने वाला कोई है ही नहीं सर्जमीन पर एक है जहां पना एक है जिससे आप मदद ले सकते हैं क्या है कोई ऐसा एहमद शाह अब्दाली अब्दाली हान पना और फिर हम इन मराठों को सबक सिखाएंगे क्या हुआ चलो तुमारे पांच और बचे एक दो तीन चार पांच काका देखना एक दिन मैं भी आपकी तरह ही योद्धा बनूंगा क्या फायदा तालवार गुमाने के वज़ा है किताबों में संख्याए गुमानी पड़ेंगे भाव क्या पता कब मैदाने जंग से बुलावा आजाए हमारा बस चले तो कभी ना आए जी बाभी पाहिनी आप से एक बात क्या सकती हुआ शादी ब्या के अलावा कुछ भी तुम महरम को चक्वा नहीं दे सुके सदाशर इसके आगे तो मुझे भी हाँ भनी पड़ी थी भली लड़की है शादी कर लीजे उससे शादी किससे अच्छा अच्छा अंजानमत बनिये पार्वती से सदाशर महरम ठीक कह रही है अभी जंग से लोटे हो कुछ से नित्मिनान है अपने आपके लिए समय नहीं है मेरे पास मेरा सारा द्यान काम पही है भाव साइब काम कलम का हो या लडाई का वो सिफ काम होता है जिंदगी से आप तब रूबरू होते हैं जब आप घर जाते ह बाव साइब वैद्धिशाड़ा में आ रहे हैं वानुक बारवती कुठे आए अब आई उसकी याद मतलब वो तो चली गई चली गई कहां चली गई अपने पेण वाले घर कोंकन कोंकन क्यों कशला यह आप उसी से जाकर क्यों नहीं पूछते है एक बात बताओं आपना किवल रणभूमी के बांकुरे है दिल के मैदान में एकदम पुस्स उसने मिलने से मना कर दिया यह उसे दना क्याना मुझे गाओ लगाए आप योद्धा लोग भी पड़े निराले हो तेढ़े तीर निशाना सीधा जाब लग कर भानू आपने क्या है तुम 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 मुझे कभी आप नहीं बुला दिए मतलब बहुत कुस्सा हो हम् तुम से मिलने के लिए क्या यही तो एक तरीका था तो क्या अपना वाइद्य होने का धर्म नहीं बाओगी तुम मेरी आवाज कुछ साथा यूची हो गए थी ना तुम मेरी आवाज कुछ साल की थी तब पहली बार पिताजी मुझे शनी वर्वाड़ा लेकाए वह मैने तुम्हे देखा मैने जानती थी कि तुम कौन हूँ क्या हो मैं तो पस तुमसे प्रेम करने लगी पाद में पता चला कि तुम पेश्वा हो लेकिन मेरे लिए तुम हमेशा सदाशिव थे आज पता चला कि किसी का तर्चा कितना माईने रपता है तर्चा हो पेश्वीन कोपे का भाई यह सोचती है ना कि मुझ जैसे छोटे वर्ग की जड़ी बुटी गोटे वाली लड़की इशनिवार वाड़ा में कैसे रह सकती है मला समझ ला तुमने भी मुझे इसी कारण से दूर रखा ना हो ना एक पार कहते थे पारवती ऐसा कुछ नहीं है मैं भी तुमसे उतना ही प्यार करता हूं जितना की तुम तो फिर क्यों हाँ एक योद्धा का परिवार के सुतल पुतल में जीता है यह मुझ से बहतर और कौन जान सकता है मुझे कभी मेरे पिताजी का साथ नसी भी नहीं हूँ वो हमेशा युद्भूमी में रहे और जब मैं बहुत छुटा था नहीं रहे मैं भी तो एक युद्धा हूं और जो मुझ पर वीदी में नहीं चाहता मेरी पत्नी पे मेरे बच्चों मेरे परिवार पे वो कुषरे तुम अपना पूरा जीवन भविशी के बह में कैसे जी सकते हो मेरा आज तुम ही हो तुम्हारा आज क्या है समझ गए समझ गए मिजाती तारवती मेरा आज मेरा कल मेरा परसू परसू तुम ही हो करत करत आपका फेसला फिर एक बार सही सावित हुआ जब से हमने विद्रोहियों को कचल दिया है किसी की भी फिर से हमारे खिलाफ आवाज उठाने की हिम्मत नहीं हुई है लेकिन फिर भी जरूरी यह है कि हमें चौक अना रहना चाहिए दूर्षाई जब से रहाए जब से भी एफ दूर्षाई जोड़ाए कि अज़ एफ एफ दूर्षान खबार हिंदुस्तान से तौब के सुल्तान यजीब अधव्दूला गभाई सुलिमान अग्दौला मिलना चाहता है फुदर रेजा मुर्तुजा साथ में खेले हैं साथ में पड़े हुए मेरी मौत की निलामी किस के लिए इस के लिए चाहिन शाह, माफ कर दे उसे एमद, लौत्वान आखिरकार यह हमारा भाई है ठीक है सरफरास लेकिन मेरे पे खंजर उठाने से पहले मौत तुजा ने सोचा नहीं एमद, माफ कर दे मुझे तुझे नहीं मालूम कि यह मौर कत तक तो यह कुही नूर बड़ी मशक्कत से पाये जाता है चीनने इसे नहीं मिलता नादिर्शाह ने चीनने की कोशिश की लेकिन उपरवाले ने उसकी जिंतगी चीन दिया मैंने महनत करके नादिर से पाया ऐसे लेकिन मैं तुझे ऐसे ही दे देता हूँ क्या चाही है सबना है कोहीनूर हुआ घुझे घुझे कोहीनूर ने! ने! एमने! इसे बहर लेके आओ मुझे खुली आवा चाहिए अलिजा पिछली बार मराठे अटक पहुचे थे अब कहीं कंधार ना पहुच जाए देली के बाश्चा और दूसरे हिंदू राजाओं के साथ हम सब आप सिल्त اज़ा करते हैं कि अब आप एक भी दिन जाया नकरें आयें और हमें अज़ाद कराएं और खुद पहुत लिजुत्तान का बाश्चा बनकर अपना सही मुकाम हासिल करें यह नजीब चाहता है कि हम उसकी लड़े लड़े और पूरे जंग का कर्चा हमारे उपपर आए और वो वह बैठे बैठे हमारी फते का मुनाफ़ा गिंता रहे और फिर वो चाहेगा कि खुद तक नजीन हो जाए जलील है वो अलीजा मुझे नहीं लगता हूँ आपके साथ इसे करने की जुरत करेगा सर अगोर करें शैंशार फार्सी लोग हमारी सल्तनत को खदियाना चाहते हैं और सिर्फ बागी ही नहीं तेरे बिरादर भी यह आख तक्त पर आख कड़ाए हुए हैं उन्हें अभी देखो अगर तो हिंदोस्तान का बाद्शा बन जाता है तो तो तरी सल्तनत बंगाल तक फैली होगी और तब कोई भी फार्सी फिर से तुझ से मुकाबला करने की सोचेंगे भी नहीं हमारे खजाने भी खाली हो रहे हैं यहां के फिकर मत कर अहमद मैं समाल लोगा वक्त आगया है अब तहली फत्य करने का दादा क्या हुआ है तद्दाजी हिंदे नहीं रहे तद्दाजी कैसे नजीब उद्दोला वो नजीब से चौत की रखम लेने गए थे तब उसने उने धोके से मार दिया तो तुमने एलान किया था कि मेरा सर थाड से अलग करोगे लो कर दो अलग लो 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 ना यह सर तुम तो पहले ही अपना सर अबदाली के पैरों पे रख चुके हो तो हम क्या करोगे और लड़ोगे बचेंगे तो और भी लड़ेंगे नजीब लेकिन नजीब में इतनी हिमत कैसे आई कि वो एक मराठा सरदार को मार सके क्योंकि उसने आमद्शा अबदाली से हत मिला है आमद्शा अबदाली सभी मंत्री और सेना पत्यों को अभी इसे समय गनेशता बार में बुलाया जाए अबदाली के आने का मतलब है पूरे हिंदोस्तान पर आक्रबन इस बार एक लाग की फोज लेकर आ रहा है वो पिछली बार इतनी रूट पाठ मचाई कतले आम करके यमुना का पानी लाल क्या था इस बार हमें उसे रोकना होगा स्रीमान अबदाली शनवार वड़ा नहीं लाल के लिए पर कभजा करने आ रहा है उत्तर में इतनी दूर उनकी लड़ाई लड़ने हम बला क्यों जाए इसलिके तहली में इतना दम नहीं कि वो अबदाली का मुकाबला कर सके और ये मत भूलिये हमने उन्हें वचन दिया चौद की रखम के बदले आकरमन कारियों से उनकी रक्षा करेंगे अपना कर्तवे निभाने का समय आ गया है अतम आघार नहीं पर भॉसेप श्रीमंत मैं आपको ध्यान दिलाना चाहता हूं हम अभी अभी एक लड़ा ही लड़ चुके सैनी कितने ठके मांदे हैं कि अपना जिरा भक्तर भी नहीं उठा सकते एक और यूद का बोज कैसे उठाएंगे ठीक कह रहे हो आप पर और कोई विकल भी तो नहीं है वो एक ला बोला बोला मैं इस अदाश्यक से सहमत हूं हमें हमारी सेना भेजनी चाहिए ठीका है अगर ऐसा है तो रागुबा को जाना चाहिए जो आग्या श्रीमंद हमारे होडों ने सिंधु और कावरी का पानी पिया है तो यह यम्मुनाख्या चीज है मुझे एक कोटी मुल्य का स्वर्ण और असी हजार की सेना चाहिए पन रागुबा दागा पेश्वा संपत्ती इस समय काम है तो जो है उसी में काम चलाना पड़ेगा अगर ऐसा है तो अब तक यह धनमंत्री के उदे पर क्या कर रहे थे रागुबा आपने आटक का किला भले ही जीता लेकिन आप कर्जे के बोज के साथ लोटे थे मैं उसी को हटाने में लगा हुआ हमारे शत्रु दिवाले होने चाहिए और हमारा सामराज्या हिंदुस्तान में सबसे ज्यादा संपन्त फ़र यह तो उल्टा है यह ठीक कह रहा है रागुबा अने रागुबा दादा जहां तक सेना का संबंध है हमें यहां भी तो जहिंग है डेली बचाने के चकर में हम पोणे को दाओं पर नहीं लगा सकते कि इसलिए आपको 40,000 की सेना ही मिलवाएगी 40,000 departments 40,000 की सेना कम नहीं अर आग अरुब क्या जानते हो आप क्या जानते हो आप उत्तरदिशा के बारे में के ये गुद्गेरी का चीत लिया, आप समझते हो कि युद्ध के बारे में आप सब कुछ जानते हो कि देली कोई बच चुका खेल नहीं है सदाशिभाओं आपके तलवार जंख आ रही है और अपने कलम के तीरों से आप अब ताली का मकाबला नहीं कर सकते हैं मेरे हाथ में तलवार वापस लौटा के तो देखिये हैं असका बिना स्वर्ण और सिर्फ चाली सदार के सेना लेकर कर सते हो आप श्रीमंद आप आदेश दीजी मैं इनी साधनों के साथ अभ्यान का नेतरित्व करूंगा किठी बराबर सोना और मुठी बराबर सेनेकों के साथ तुम कैसे करोगे श्रीमंद रास्ता लंबा है इसलिए हमारे उत्तर के जो सेनापती है जैसे होलकर शिंदे मोंदेले उनकी मदद के साथ रास्ते में जो आने वाले रजवाड़े हैं उन्हें सवास्ता दूंगा मात्रभूनिक क्या उन्हें मना पाऊंगे हां मिल्कुल वो तो सदा हमारे समर्थक रहे हैं और जब अब्दाली से साम नहोगा तो एक सन्युक पलचाली विराथ हिंदुस्तान से ना तेक कर वो भाग खड़ा होगा और अगर वह वहीं खड़ा रहा तो तो हम उसके पैरों खाड़ देंगे निर्नय हो गया सदा शिवराव भाव पेश्वा भ्यान का नेत्रित्व करेंगे पेश्वर करें कि सर्यध्वज को नहीं उन्चाहियं मिले बु सर्स–जार्थ miyallat आस ते शित्व भराणी स्द्रण का हिस्जा हो गया है बंशाउ भान स्थयर्वार निर्का बंशाउ भान स्थयर्वार निर्का कि अब टाइट कितने हैं ती हजार और महाले कितने हैं पांस हजार कम हैं दस थाजार और बन वहीं जी श्री बन पेश्मिर पारवती भाई यह ताहिड आप यहां क्या कर रहे हैं वो मुझी देखना था क्या आपके हत्यार हो जी रपक्तर ठीक है हनी यह तो कारण नहीं हो सब राया एकांथ तुम्हे यह नी बन पे जी बाइशा है हम मैं भी तुम्हार सब मुहिम पर चलूंगी काशाला एक वैदे होने के नाते मुहिम में मेरी जरूवत पड़ेगी बिमार्या हरूंगी अफसर आया तो घाव भरूंगी हात्या हुम्हार सही कहां मोहिम तो यह है लेकिन युद्ध की आशंका के साथ मैं ग्रहस्ती लाग कर नहीं चलूंगा काय तुम्ही पर्ण एक धन्मंत्री हो तुम्हे लाभानी का अंतर नहीं जानते मेरी वहां बहुत जरूवत पड़ेगी तो मुझे अपनी धाल बनाकर ले चलो सुप में पीछे रहूंगी और दुप में आगे आ जाओंगी हम तंबु शामयाने में रहेंगे तंबु शाम राया मैं तुम्हारे साथ रहना जाती हूं जो भी संकटाय मैं चाहती हो हम साथ मिलकर सामया करें अनी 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 काय नहीं अनी काय पारवती मैंने सुनाय जब पेश्वा अकेले मुहिम पर जाते है तो एक मस्तानी के साथ लोटते है तो असल मामला यह है अगर यही बात है तो चलो खुशी से चलो लेकिन पारवती भाई एक बात बता देया मेरे जीवन तुम ही हो और तुम ही रहोगे राया एक बात कहूं बोला विश्वास कब तक जुला जूलेगा उसे पेश्वा कैसे बनते हैं उसकी नीती नियम सीख लेने होंगे तो क्या करें सदाशिव अबदाली को निश्चित रूप से हरा देगा फिर देली पर अपना अधिकार जमा लेगा और हिंदोस्तान का शहिंशा बन जाएगा मैं केवल ये कहना चाहरे हूँ कि जिस सेना का नेत्रित्व सदाशिव कर रहा है उसका प्रमुक सेना पती हम अपने पुत्र को बना दे फिर देली के सिंगहसन पर वो ही बैठेगा ज़रा सोच कर देखी राया शहंशाय हिंदोस्तान श्रीमंत विश्वास राव पेश्वा विश्वास बात देली और अबदाली की है संकट भरी मोही वही है हाँ लेकिन यह भविश्य के पेश्वा के लिए सीखने का अच्छा अफसर होगा दादा वहीनी मैं आपकी दुविदा समझ रहूं अपने श्चिंत रही है मुझे सेंगहसन की कोई लालसा नहीं मैं विश्वास को अपने साथ ले जाओंगा अश्वासन दुवा तुम उसकी रक्षा करो कि अपने प्राणों से बढ़का अपने प्राणों से बढ़का इस बार अबदाली को ऐसा सबक सिखाओ कि वो दोबारा हिंदुस्तान की तरफ देखने की हिंबत भी ना करें मैं विजय तिलक लगाने की प्रतीक्षा करोंगे आयुष्य मन्भवा आयुष्य मन्भवा आयुष्य मन्भवा आयुष्य मन्भवा आयुष्य मन्भवा आपका आपके दीदार से दिल बाग बाग होगा ना सिर्फ मैपल की ये सरजमी यहां के तमाम बाशिंदे आपका बेकरारी से इंतजार कर रहे थे उमीद है सफर खुश्गवार रहा होगा पाच दर्या पार करना खुश्गवार में होता लेकित जब जायज हो जाता है जब हिंदुस्तान के ये मीठे फल मिल जाते है तर्दा जी शिंदे कर रहा के जो हासिल हुआ शिन्दे और होलकर पिछली दो नसलों से मराठाओं के रत के तो पहियों के जैसे थे दत्ता जी का कतले करके यह पहियां तो मैंने तोड़ दिया अब ये रत जादा दिन तक नहीं दोड़ेगा शेहनशाय पहतरीन और आपके लिए बुरी ख़बर है क्या हुआ मुगल शेहनशा दूसरे आलमगेर नहीं रहे यह कैसे हुआ आपके लिए लिखा हुआ शेहनशा का एक ख़द उनके वजीर इमाद अलमुल्क के आतो लग गया आया अलमब पीर साब की अबादत तो भी ख़द होने ही वाली है तर्श्रीफ लाइए मेरे आलम पना माफी अब तक्त पर कौन है इमाद ने एक और कट पुतली की ताज पोशी कर दी है शा जहां तीन लेकिन अब आपके आने की ख़बर सुनकर इमाद भाग गया है इमाद को सबक सिखाना पड़ेगा मैंने अपने सिपे सलार उसके पीछे लगा दिये देखते कहां तक चिपएगा वक्त बरबाद मत कर तहली रवाना होते हैं वह तक तो लूड लेकर मुझे वापस का अंदाहार जाना है वो भी बारिशते पहले मेरी एक तरख्वास्त है मराठा चुप बैटने वाले नहीं है सदाशिव दत्ता जी की मौत का बदला लेने के लिए पूने से निकलने वाला है आपको और हमें रोकने सदाशिव वो कौन है पेश्वा का चचेरा भाई वो जरूर दो आप पे हमला करेगा मेरे रोहिलाबाद के किले पर जिसे पिछली बार आपने इतनी मशक्कत से हासिल किया था सिर्फ आप में उसे रोकने की कुबत है दो आप रोहिलाबाद लेकिन तू ने कहा था कि इस वक्त देहली के तक पे कबजा करना जुरूरी है फिक्र मत कीजिए देहली को मैंने अपने सिपे सिलारों की निकरानी में रखा है देहली तो है लेकिन पहले इनको रोकना होगा समझने की कोशिश करिये शैंशाह सिर्फ मराठी ही है जो आपके और तक्त के बीच में आ सकते हैं एक बार इन्हें हरा दिया ना फिर देहली क्या पूरा हिंदुस्तान आपका नजीब तेरी जो भी मनसुबाब बंदी है अगर गलत निकली तो तू जिन्दा नहीं रहेगा कैसे बात करें शैंशान आप मेरे आका हैं मेरा मनसुबाब सिर्फ आपकी खिद्मत करना है मराठो का लशकर कितना बड़ा है मराठो कितना आपकी खिद्मत करना आपकी खिद्मत करना है आप अच्छान आपकी शड़ास्वान आपकी शव्यादा आपकी श्याद आपकी खिद्मत कर्षा भान तक उस्तम्व गत्शाने खिद्मत में श्यादी नहीं एक मुस्तमत्वेतिय ओंटी यह जब कि श्लामा लगा कि अच्छा के लिए आई है तुम मेरी तकलिफे कम करने आयो या बढ़ाने यह सारी हमारी जरुराइट की चीज़े है रहा है लेकिन बढ़ाव तो एक ही रात का है यह सब सामान सचाते सचाते सुबह हो जाएगी और पिर इसे समेट के निकलना होगा इसे पर कमाल करता तुम पर इतना लंबा सफरे तुम नहीं जहल भावगो लेकिन तुम बीना जिद्दी फुरा घर साथ लेके निकलिए धन्याहत तुम यह कहा रखो मेरे सर आप वारगों हो भाई सर वाहत ब्रागों हो भ्रा वाहत वर सर झाल करताना साल वा वाह, भारत सुन्दर साजाओ ले पार्वती, पार्वती, जवन काईू का, पाहर तो भाव चुना रहे थे, भाव साहिब पार्वती, भो तो मैं ऐसे, तीठेच थांबा जवरना काईू असवा का? कि आपका हां आपक तो है कि एक बात को अज पहली बार समझ में आए कि अपना कर क्या होता है आपका है शमा बार्वाति बाई जुकतर नया नया लगाने न मेरा माफ केलो तो बारा नहीं होना जाहिए जैसे जैसे हम उत्तर के और बढ़ी मराथा तुतारियों ने हमारी मुहिम के इरादों की खबर दूर दूर तक पहुचा दी जिन राजाओं को नियोता भीजा जा जुका था वो श्रीमंत विश्वास राव पीश्वा की सीना से जुड़ने लगे यह सिर्फ आपका इस अपना नहीं है हमारा भी है हम आपके साथ हैं दन्यवाद राजा करमवीर जी हमें स्वीकार है आपकी इस मुहीम से चुड़ने में हमें कोई आपती नहीं है हमें आनन्द हुआ दन्यवाद एक महीने बाद खनी जंगल परपत और नर्मदा और चंबल जैसी नवियों को पार करते हुए हम धौलपुर पहुच गए जहां हमारी मराढ़ा सर्दार हमारी प्रतीक्षा कर रहे थे कि जावे जावे कि वेश्विन पारवत्ति भाई उषण वेश्विन जादिका भाई और महरम भाई कि इन तीनों के पिताओं के साथ कंदे से कंदा मिलाकर हम युद लड़े हैं तो बाहुसाइब आपके मन में योजना क्या है उत्तर में सबसे बड़ी सेन और साधन जिन राजाओं के पास है वो है माधो सिंग और बिजे सिंग पांच-पांच हजार की सेन राजा सूरजमल दस हजार अराधक सिंग 5,000 और गंगा के पार नवाब शुजाओ दोला बीस हजार की सेन अब बस उनको मनाना पड़ेगा जहां तक शुजावत दौला का प्रश्ण है मैं सरदार गोविन पंजी को संदेश भेज देता हूं कि वो तुरेंट जाकर उनको मना है कि आपके लिए सदाशी उरा उभाव का एक बहुत जरूरी संदेशा है मैं जानता हूं क्या है कुछ बंची देखिए मैं दो चटानों के बीच फिसना नहीं जाता एक बात और अबदाली को हराने के बाद सदाशी उभाव आपको देली का वजीर मनाना चाहते हैं क्या सदाशीव यह बात मुझे करार नामे पर लिख कर देंगे श्रीमन्थ आपका साथ जाते हैं आपकी तसलिके लिए आपको करार नामा मिल जाएगा तो पेर हमारी बंदू के आपकी सुजा तो मान जाएगा लेकिन सूरजमल सूरजमल जी तो आपके खास है मुझे लगाता हाप उनको साथ लिहाएंगे कोशिश तो बहुत की लेकिन माने नहीं ठीके तो उन्हें भी संदेश भेज दे कि जल से जल्दा कर हमसे मिले नहीं वो एक राजा है हम उचसे स्वयम मिलने जाएंगे शमा करियो स्वीमंत उपर से हर दो महिने आपके खलीते आते रहे चौत की रखम के लिए सूराजमल जी आपकी जितनी बागे रखम मैं माफ करने के लिए तैयार हूं लेकिन ये समय आपस में बैर रखने का नहीं हाथ में लाने का है सोतो है हम भी एकता में विश्वास रखे हैं जी हम तुम पेस्वान ते हमेशा अच्छो संबंद बना के रखना चाहें जी इसी कारण तो आपके वजीर को पना दे रखी है वजीर इमादल मुल्क यहां है हाँ जी वजीर आजम को लिए आओ अश्चरिय है वह आपके साथ मिल गया और हमें सूचना तक नहीं की आओ वजीर आओ इमादल मुल्क तुम्हारी इतनी हिम्मद कि तुमने बादशा का खुन कर दिया श्रीमंद आलमगीर मराथा सल्तनात के लिए खत्रा बनता जा रहा था तुम होते कौन उसे मारने वाले तुम्हें अधिकार किस ने दिया पेश्वाओं ने तो नहीं दिया मैंने किया लेकि बाव साहिब इनको बना महने देए पर रही बात गडबंदन की तो नजीब को खत आयो हो तो अब दाली को साथ देवे कता ही लेकिन अब मुए पतो है वाकू का जवाब देनों है और तुमने इत्ती बड़ी जिम्मेदारी उठाई है तो हम तुम्हारे साथ हैं बात खत्रम चाय हो राजा जी यहीं तो आपकी महनता है हमारी दस अजार की सेना और साथ में भोजन पानी सब आपको मिलेगो और इस तरहां धीरे धीरे मराठा सेना की संख्या बढ़ती गई जंग के लिए सेना जुटाना भी अपने आप में जंग है चार लोगों के परिवार का पेट भढ़ना मुश्किल हो जाता है अगर आपके परिवार में पचास हजार सदर से हो तो क्या हो लेकिन हम तयार थे हमारी सेना आपके लिए तैयार है राजा अराधक सिंका संदेश सुनते ही खुशाली सीचा गई राया की यूचना काम कर रही थी एसा लग रहा था जैसे सब हमारे साथ हैं अब प्रतीक्षा थी तो राजा माधो सिंग और राजा बिजे सिंग की हमें उमीद है हमारे गजराज आपको पसंद आये होगे हमारे शाही अस्तबल से हैं आपके लिए छोटे से तोफे हैं जबरदस्त बादो सिंग लेकिन मेरे और मेरी फौज के मतलब के नहीं है फिर भी तशक्र धन्यवाद धन्यवाद कहिए मराठे हमें हराने के बाद हम पर्थोंस जमाते हैं अब ज्यादा दिन नहीं कर पाएंगे तेली हासिल करने के बाद हमारी अगली मंजिल पूने है मराठों को उनकी हैसियत बताने के लिए हमारी सेना और साधन अपने ही समझिये उन्हें अगर हरा दिया के तो हम आपकी बहतर सेवा कर पाएंगे फिकर ना करें हम मराठों का सफाय करतेगे आपसे आग्या लेते हैं आपके हुक्म की प्रतीक्षा रहेगी आपके बहुत अच्छे नजीव ज्यादा से ज्यादा राजाओं को अपनी तरफ मिलाने की कोशिश कर यह हिंदुस्तानी एक दूसरी के सबसे बड़े दुश्मन है लड़ते रहते हैं आपस में इनकी आपसी रंजीशों का फाइदा उठा कोशिश करता हूं से अच्छे अगला राजा कौन है नवाप शुचात तौला और चंद्रपुर के राजा ने कहां है अगर उन्हें रसत की कभी पड़ती है तो हमारे गुप्तचरों ने बताया है कि अब्दाली इस समय रोहिलाबाद में है दो आप यमुना के किनारे तो अब हमें देहली के बजाए रोहिलाबाद जाना चाहिए शम्शेर हम यहां है और अब्दाली वहां बीच में यमुना है केवल 200 कोस की दुरी रह गई है चीके तो में गोविन पंजी को खबर कर देता हूं कि वो तुरंत यमुना पर पुल बनाना शुरू कर दे भाव साहिब एक बात बताओं आपको अगर लडाई द्वाब में हुनी है तो शूजा को साथ होनों बहुत जुरूरी है बिलकुल ऐसा ही होगा कोविन पंजीन उन्हें मना लिया है नजीब उद्धावला जी सुनाएं आपके अफगानी आका आयों है नवाब साहब उन्होंने खुद मुझे आपसे मिलने के लिए बेजा है मराठाओं के खिलाव जंग में हम आपका साथ चाहते हैं लेकिन आम में और आप में आगे तो सुन दीजिये मराठाओं को हराने के बाद वो आपको वजीर हिंदुस्तान बना देंगे इसमें क्या बड़ी बात है ये वादा तो मराठा हमारे साथ पहले कर चुके है क्या भरोसा सदाशेव अपने अलफाज पर कायम रहेगा एहमद्शाबदाली ने तो लिखतर भीजा आप खुद देख लिजे कैसे बरोसा करें उस पर हाप मुझ पर बरोसा कीजिए मेरे बुलाने परी तो वह आया आये हैं और हम आप पर बरोसा करें हमारी तर्मिया तो सो दरारे पहले से मैं तमाम दरारे भर देना चाहता हूं नवाब साप देखिए एक बात तो साफ है इस जंग में पलड़ा उसी का भारी होगा जिसकी तरफ आप होंगे जरा सोचिये फिर आप होंगे तहली के वजीर और आप शेहिंशा नहीं नहीं मैं मेर बक्षी ही रहूंगा आपके जहरे साय तक्त पर किसी मुगलिया कट पुतली को बिठा देंगे और उसके धागे अपने हाथों में नवाब साब एक मुसल्मान भाई तूसरे मुसल्मान भाई की बात अंसुनी करेगा तू कैसे चलेगा प्रणाम नमस्कार गोवन पंची आये आये प्रणाम नमस्कार गोवन पंची आपसे पिरसे मिलने का सोबाग मेला मेरा भी सुपाग याशिवन आये आये कोवन पंची यह क्या होगा यह विश्ण बरसातन पूल बना नहीं नहीं दिया जो बनाया था पूप यह नावे बेगन मैंना पुरा प्रयास क्या शिवन लेकिन प्रकृति से कौन जिता है जब तक पानी का सर नीचे नहीं आ जाता है हम पूल दोबारा बनाना शोर नहीं कर सकते है उस किनारे पर बहुत हल्चल है ये अब्दाली की फोज है नचीब दोला की फोज भी साथ में ये दूसरे द्वज किसके है शमा करिये बुरा समाचार है वो दूसरे द्वज शुजाओद द्वाला के है उसे हा कहने के बाद सही है वो परट गए है शुजाओद द्वाला ना हमारे सथ विश्वास गात किया है हमारे सथ सूरुज मल जी है कर दोपने का लिए टार्ट दूसरे जी है झाल झाल लगातार एक महिने तक नदी के उस पार की अफगानी फोच और हम बस एक तूसरे को ताखते रहे जो मोहिम अब तक उमंगो भरी थी अब अपना भायानक चेहरा दिखाने लगी श्रीमंथ पूल नहीं बन सकता पारिश भी रुक्रे का नाम भी ले लिए पला पाने कैसे उद्रेगा को जानों सामगरी भी समाप तोने का घार पर कब तक प्रतिक्षा करें श्रीमंथ आद्मिया हो तो मैं एक सुझाव दूँ जी कहिए कि मैं समझता हूं हमें वापस लौट जाना चाहिए अगले वर्ष दो बारा आ जाएंगे बरसाथ से पहले और अबदाली को लूट पार्ट और मार काट करनी की खुली छोट दें आम अलाराओ जी नहीं बड़े होए कदम वापस नहीं लौटते फिर हम क्या करें अगर हम नदी पार नहीं कर सकते तो इसका मतलब वो भी नहीं कर सकता हूं आ तो हम पीछ लोटने कोजे आगे बड़े के मैं नहीं समझ यो राजाजी हमारी योजना क्या थी हम रोए यह मुझस परसके हम अजी लिस जाएंगक, लेकिन आप क्यूकि हम यमुना पार नहीं कर सकते हमारे पास आगे वड़ने का एक ही रास्ता है हम यमुना के साथ सब इसकिनारे से लगकर The helly के तर हो जाएंगे और दैली हासिल करेंगे और एक बार दैली पे अधिकार जमाल यह तो हम तो हम भही से यमुना पार करेंगे और अब तालिप पर हमला बोल देंगे ये बहुत अच्छी ओ जनाय श्रमानन्त अच्छी है सचे ही अच्छी है लेकिन काका, भोजन सामगरी के बिना हम देली तक पहुंचेंगे कैसे? सूरजमल जी, मलाराओ जी, इस तरफ कोई आशा है जैसे संपर कर सकते हैं जी अब बंदत के लिए कोई नहीं बचा, हम यहां के सारे राजाओं से संपर कर चुके हैं एक संभवना हते, सकीना बेगम, पाथी के गुजरबे के बाद वोई गदी सहमालत रही है लेकिन काव पर फरोसा ना करे और गडबंदन फटबंदन पर विश्वास ना रखे सही कह रहे हैं आप कहीं तो मेजा सकती हैं लेकिन वहीनी वो किसी से मिलती ही नहीं है एक आउरत से मिलने के लिए तयार हो जाए शायद आपको जाना चाहिए नम्रता और द्रता ऐसी चाबया हैं जिनसे कोई भी ताला खोला जा सकता है कई संदेश भेजने के बाद सकीना बेगम मुझसे मिलने के लिए तयार हो गए चैश्मे नूर राहते दर्दे रियाया जीनते मुल्क बेगम सकीना तश्रीफ ला रही है स्री मन्त सदाश्य राव भाव पेश्वा की धर्मपत्नी पेश्वेन पार्वति भाई तश्रीफ रखिये मुझसे मिलने के लिए धन्यवाद आप हमसी क्या चाहती है ज्यादा कुछ नहीं बस मेरी सीना के लिए कुछ दिनों का रसत्साधन सामक्री ताकि हम देली जा सके बहुत उमीद लेकर आई हूं कि आप मदद करेंगे एक बार हमने आपकी फौच को यहां आने दिया तो उन्हें हमारा तख्त पलटने में देर नहीं लगेगी वेगम आपा जरा सोचिए अगर पेश्वा की नजर आपके सल्टनत पर होती तो वह अपनी फौच भीचते अपनी पेश्वीन को नहीं मैं तो आपके पास दोस्ती का हग बढ़ाने आई हूँ पारवती बाई दोस्तों से ज्यादा डर लगता है आप डेली क्यों जा रही हैं एहमर्चा अबदाली को रोकने तब तो और भी मुश्किल है अगर हमने आपकी मदद की तो अबदाली हमारी रियाया को तभा कर हैं जंग तो मर्दों की एहमका अना का खेल है खुद फड़ा हो जाते हैं और बिवाओं और लावारिस बच्चों को रोता बिलगता छोड़ जाते हैं मैं समझ सकती हूं आपका पर फिर भी ये जानकारी मुझे रोकने ही पाई को सो दूर से जाना तीली पर रखकर अपने पती के साथ ही हूं क्योंकि मुझे उनके नेकी रादों पर पूरा भरोसा है उनकी जंग इस देश के लिए है आपके स्वरकेश और ने भी इसी देश के लिए अपना बलिदान दिया था ना हाँ बलिदान हाँ बलिदान दिया उन्होंने और अब आप अपनी रियासत उन्हीं की तरह भखुबी चला रहे हैं हाँ आपा मैं जानती हूं कि ठीक मेरी तरह आप भी किसी शाहिखांदान से नहीं है और नाहीं आप किसी नवाब की बेटी हैं हम दोनों आम आदमी का तर्थ समझते हैं है जंग में सबसे जाधा नुकसान तो नहीं का हुथा है उन्हें बचाने के लिए हमें एक जुठ होना ही पड़ेगा हमारे मदहूं शोहर का भी यही मानना था और इसी वाज़ा से वू जान खूब एठे अगर आज वो सिंदा होते और मैं उनसे मिलने आती तो क्या उनका जवाब भी इंकार में ही होता वो क्या कहते इतना बता दीजे मैं लौट जाओंगी वो कहते फकर की बात है पारवधी बाए आपने उस अबदाली को रोगदी के लिए इतना लंबा फासला ते किया हमारा समीर अब हमें खामोश रहनी की इजासत कैसे दे सकता है इसा ही कुछ कहते है तीन हजार बोरी मक्य और जावल और पांच हजार सिपाही मैंने सकीना अबा को पूरे समर्तन के लिए राजी कर लिया तुम सच में अद्भुत हो पारवती आवे अब एक भी पल का वाला नहीं है गोविन बंची जी आपकी दस हजार के सेना यमुना पार फासी हुई है ना जी यमुना का पानी उतरते ही आप उनके बास वापस लोट जाई और प्रतीक्षक कीजिए मुझे जैसे ही आपकी आवशक्ता होगी मैं संदेश भिजवाऊंगा जी शीमुना तो चलो अब दाली के नाक के नीचे से देहली निकालते है अलीचा खुछ खबरी है मारा टाचा मने किनारे से लोट की उनकी तंबो कनामने शान नहीं है फाग लिए मराठा यहां से भाग गए और करते भी क्या इस बाड के पानी में जम्ना तो पार करने से रहे जम्ना ने बचा लिया उन्हें वर्ना काफिरों को नस्तना बूद कर देते मुझे नहीं लगता कि वो इतने जल्दी मैदान छोड़ देंगे नजीब पता करो कहा गाइब हो गया और क्या है उनके इरादे हमें कितना समय लगेगा देली पहुचने के लिए दस तिन और उसे हासिल करने के लिए चार ती याद रहे देली में आप नजीब की भी पहुच है मैं आपको देली चार नहीं एक दिन में दिला दूँगा वहां की किले बंदी देखिये मैंने क्या तुम्हें पूरा यकीन है जराब मैं तभी बोलता हूं जब पूरे यकीन के साथ बोल सकता हूं भाव सायब जी मैं एक बात कहूं जी कहिए इस इबराहिम खान पर भरोसा मत करना क्यों क्योंकि ये कभी भी धन की लालज में दल बदल सकता है आगे रहे तो एक गारदी ना बना रहा हूं जी आप इबराहिम की चिंता ना करें मुझे उस पर पूरा बारोसा है है शैंशाह पूरे दिन की खोजबीन के बाद हमारे खुरसवार लॉटा हैं है शैंशाह शैंशा वो दर्या से उपर की तरफ गए है यकीन है हाँ शैंशा कोई शक नहीं तो अब वो देहली फते करना चाहते है ये सदाशेव मेरी उमीद से ज्यादा शाते निकलाए तो अब हम क्या करें शिकारी शिकार को हासिल करने के लिए क्या करता है उसका इंतसार शिकारी शिकार का पीचा करता है शावली लशकर तैयार करो जो हुक में शायचा लेकिन दर्या कैसे पार करेंगे दर्या पार में ही करेंगे ये तेहली है यहां हम है हम जमना के इस तरफ से किनारे को लग कर तैयली के लिए रवाना होगी उनका हम सायबन के चलेंगे तैयली पहुचेंगे तब जमना पार करेंगे एक विराद दौर शुरू हुए हम यमना के दक्षणी किनारे पर तेजी से उपर के और पढ़ रहे थे इस बात से अन्जान के अफगानी सेना नदी के उत्तरी किनारे से पीछा कर रहे थी हम उनसे एक दिन पहले देली के लाल के लिए पहुच गए देखिए देखिए दो गुट सवारों को आफ उच केते हैं कासिम कोह रहा है उसे हटने दीजी देखा कि यगायक कहां से आ गए कि देखिए कि एगायक कहां से आ गए कि आप शुट कि आप लाप जदी चैलिए अभी सिर्टCe में इसक जाए प्रोड रड़ जोला प्रड़ टोला प्रड़ जाए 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 इन बेदाग! दो इकाई भाई! इले का दर्वाजा तमाम होना चाहिए! हमारे थारे पुर्चुडादी है! जागो! जागो! गोडसावर सेना तयार? तयार! तयार! अक्रमार! सदियों में पहली बार देली का तक्ता पलट हुआ था देली चाहिए कितनी भी बेबस और खजाना खाली थी लेकिन अब मराठो की थी जिस सल्तनत ने हमारे छत्रपती शिवाजी महाराज को बारम बार अपमानित किया था उसी लाल के लिए पर आज हमारा छंडा लहराने जा रहा था अब्दाली के लिए ये बहुत बड़ा सुवक है भाव सदाशिव से कह दो कि हम सारे सिक मराठों के साथ हैं लेकिन हजूर जी अब्दाली पिछले अमरे के बाद से वैसे हम से खार खाय बैठा है परवाह नहीं उसकी उस वक्त मराठों को ने हमारी मदद की थी और अब यह हमारा धन बनता है कि हम उनके उपकारों की कीमत अदा करें अब्दाली को हिंदुस्तान से खळड़ने के लिए हम मराठों की मदद करेंगे और जरूर करेंगे उच्छा समाप्त होने के बाद सब के मन में बस यही प्रशन था शेहनशा हमाए हिंदुस्तान कौन बनेगा मेरी और सबकी पसंद तो इखी थी राया करेंगे पसंद नहिए हिंदू मलिकाय हिंदुस्तान क्या करते हैं कशी दिस्तिया मलिकाय हिंदुस्तान सा मुकुत चान चान दिस्तिया सब ठीक है ना हम क्या जालो शेहनशाय हिंदुस्तान पारवती मुझे ऐसे मत बुलाओ क्यों तुम सिंखासन पे नहीं वैठोगे नहीं ताज पहना नहीं जाता पहनाया जाता मैं यूद के लिए बनाओ राजनीती के लिए नहीं लेकिन क्या राजनीती भी यूद नहीं राजनीती में पीछे से वार करते है यूद में नहीं तो अब तक्त पे कौन बैठेगा विश्वास वही तो सेनापती है हम चलो कोई पेश्वात हो मुगल तक्त पे बैठे तुम्हे पता है सद्यों में पहली बार मुगल वांच की परंपरा टूटेगी हम इसे कोई भी इस तक्त पे नहीं बैठेगा मतलब मतलब हम इसे मराठा शासन के अधीन रखेंग लेकिन अपने किसी व्यक्ति को शहिंशाह नहीं बनाएंगे हम रक्षक है हमारे हाथ में कमान रहनी चाहिए राज्तों हमें चलाना है लेकिन गद्दी पर नहीं बढ़ना लेकिन श्रीमंत ये तक्त हम खाली भी तो नहीं रख सकते बत और शहिंशाह हम शाहजातीन की ताजपोशी करेंगे श्रीमंद पुरंत आईए लगता है अब गान फो जमनापार पहुंच रही है इतने जल्दी उनोंने कैसे ले लिया देली को यामुना के इस और ऐसा कोई तो किला होगा जो अबदाली ने हासिल किया है कुछ पुरा है देली के उत्तर में अबदाली का बहुत खास किला है तजीब जी तू इसे बचा नहीं पाया मैं खुद हैरत में उशेंशा मैंने यहां अपना सबसे अच्छा से पैसा लाला लगा तुम्हारा सबसे अच्छा निकम्मा निकला नजीब मुझे ही यहां पहले आना चाहिए था वो सदाशिव्क खतरनाक साबित होता जा रहा है जांग की तैयारी करो इसके पहले कि अबदाली यामुना पार करे हमें कुछ पुरा चीतना है हमने कुछ पुरा की किले को भी उतनी ही आसानी से जीत लिया जितने की लाल किले को एसा लगने लगा कि हमारी सभी समस्याय समाप्थ हो गई लेकिन हमें पता था कि हमने एक राक्षस को ललका रहा है लग जीब एक के बाद एक जंग हाता जा रहा हूं मैं पहले देली और अब कुछ पुरा जब तेरी गलत सला के बज़े थे एक बश्वरा देता हूं नहीं जहीं बुझे तेरा बश्वरा अब भी तुरे दुरानी मुझे बाफ कर दीजे मैं यहां बज़वा हूं और सदर्शी मेरे इलाके में घुच रहा है अब वो पंजाब की तरफ जाएगा और सिखों को अपने साथ मिला लेगा क्या करूं मैं क्या करूं मैं उसे रोकना होगा मुझे जबना पार करनी है इस वक मुनासिब नहीं होगा शैंशाम तिरा मश्वरा नहीं चाहिए मुझे मुझे जबना पार करनी है अभी इसी वक्त कुझे जबना पार करनी है हो अभी सजफिघ रही जबना पार करनी है एक रहाओ जोस्टने में परदिए में अर नहां से रहां से जार नहां अरती जहां फज़ जहां से फिर आरत में अरत भी है अब्दाली ने नदी पार कर लिए हमारे पीछे हरा है केवल सौ कोस दूर है तब तो हम सीखो तक नहीं पहुच वाएंगे अगर हम अपनी गती दूनी कर ले और मैं रात में चले सिर्फ सेना होती तो यह हो सकता था लेकिन इतनी महलाएं और लोगों के साथ यह नमंकिन है यहाँ पास ही में पानीपत का किला है हम वह जा सकते हैं पानी पत का नाम सुंकर ही मुझे डड़ लगने लगा था एसा लगा कि अब युद को टाला नहीं जा सकता पानी पत का खिला यह किला तो बहुत ही चोटा है हमें सहरा नहीं दे पाएगा हमें इसके आसपास यह में चाबने लगानी होगी चलो मैंदरे अवे जल्द से जल्द खंद कोदने होगा है हाँ जी इंतिजार का खेल शुरू हो चुका था लेकिन हम तो पहले से ही कठिनाईयों से गुसर रहे थे भोजन सामकरी खाली हो गई थी श्रीवन्थ तीन दिन हो गए सेना किसी ने कुछ नहीं काया है गुछ के अलावा कुछ नहीं बचा रहे है और हमारे साहिओ की शिक ना तो रसत भीजब रहे थे ना सेना समझ नहीं आरा क्या करहीं पॉलै करैंव्साद करेंखणा कि शदाशी भाहु की क्या बताएं भाव साहिब, यमना के उस सरफ भज गयते हम, इसलिए आने में देरी हो गई नहीं अरादक सिंग जी आप बिल्कुल सही सामे पर आए हम आपके अभारी है सेना कितनी लाए है, पांच हजार राजा अरादक सिंग का हम से जोड़ जाना एक बहुत बड़ी राहत थी, लेकिन ये खुशी, स्याता देर नहीं टिकी अब हमारे बीच कोई दर्या नहीं, सदाशिव राओ भाओ बेचवा अब दाले, अब हमारे बीच सरफ पानी पत की ये राण भूमी है महीनों की लुक्का छुपी, जोड़ तोड़ और नक्षे बदलते बनाते, मराठा और अफगान बानी बद्गे मेदान में आमने सामने आ गए अश्चर की बात ये थी कि दोनों एक दूसरे का रास्ता रोके घड़े थे, हमारे पीछे दा कानधार और उनके पीछे पुणे शाहिन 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 सारी इंतिजमात सुरज जनले से पहले हो जाएंगे जहजादा तैमूर शाबदाली अपनी बोच के साथ, शाह भी बोच नहीं तैमूर तू बड़ी जल्दी आ गया आपका पैगाम मिलते ही मैं पंजाब से रवाना हो गया लेकिन अबू एक पुरी कपर लाया हूँ क्या जल्दी बता खबर कांधार से है सरफराज चाने तक तो लटने की साजिश चलिए बहरी पैमाने पर किरोबंदी शुरू हो गई है सरफराज सरफराज मुझे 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 वॉपस जाना होगा मुझे कांदाहर वापस जाना होगा वहार कांदाहर यह आप कैसे कर सकते हैं हिंदुस्तान को जीतने के लिए मैं अफगानिस्तान को दाउपे नहीं लगाऊंगा मैं समझ रहा हूं शैंशा लेकिन सवाल यह है कि आप जाएंगे कैसे वराथा फौज ने आपका रास्ता रोक रखका है शैंशा सामने देखिये हुजूर सामने देखिये लेकिन अगर में इस जंग में फसा है तो कांदाहर हार जोंगा थीक है अगर नहीं जा सकता तो सुले नामी का पैगाम भेजो अब यह अब यह अब यह इतना सब कुछ सुले नामे के ख़दर किया रजीब मुझे सदाशिप के साथ सुला करनी है इंतिजाम कर जी हुजूर जी हुजूर शेहनशाय अफगानिस्तान, दुर्रे दुर्रानी, एहमद्षा अब्दाली, श्रीमंद सदाशिव राव भाव पेश्वा. मुझा बताएगे आप सुलाह करना चाहते हैं. मैं आपके साथ हूँ, क्योंकि योध हमेशा सल्तन तो गोजार देते हैं. इस बात को जानने के लिए बड़ी दूर से आया है. आना पड़ा, दुश्मन को रोगा, हाजार कोस दूर. लंबा सफर तो मैंने भी तै किया है. हाँ किया है, लेकिन लूटने के लिए, हम आया है रक्षा करने के लिए. तुझ से बहस करने का वक्त नहीं है. मैं जंग नहीं चाहता, अगर तू भी नहीं चाहता, तो मेरी शर्ट माननी होगी. कैसी शर्ट? मैं अमनों अमान के साथ कंधार लोट जाओंगा. अगर तुम, माराथा, नर्मदा के दक्षिन में रहो, और देहली मेरे हवाले कर दो. नहीं, आप अड़क के उत्तर में ही रहेंगे, जिस दिशा से आप आए हैं, और दोबारा इस धर्टी पर कदम नहीं रखेंगे. मैं तुझे एक मौका और देता हूँ. तेहली की उत्तर की सारी जमीन मेरी, और दक्षिन की तेरी. आप अड़क के उत्तर में ही रहेंगे, और दोबारा हिंदुस्तान में कदम नहीं रखेंगे. मुझे केवल यही शर्ट स्विकार है. जहां मैं खड़ा हूँ, वहां से उत्तर का सब नेरा, बाकी सब तेरा. नहीं. मुनासिब बात कर बच्चे, नहीं तो मेरी मुहीम बेमानी हो जाएगी. और मेरी मुहीम बेमानी हो जाएगी अगर एक खुसपेटिया हिंदुस्तान की मिट्टी पर बना रहता है. और आप इस समय जिस धर्ती पर खड़ेया ना, वो मराथा सामराज्य ही है. तू जोटी सी जमीन के टुकड़े के लिए अपनी जान देने जा रहा है. मैं इस धर्ती के मिट्टी के एक कड़ के लिए भी मरने को तयार हूँ. ठीक है. तो फैसला यहीं कर लेते हैं. यह सुला का शामियाना है, सौदे का. लड़ने के लिए तो पानीपद का सारा मैधान तयार पड़ा है. अब पहले हिंदुस्तान, फिर अफगानिस्तान. सही का, हिंदुस्तान सदा पहले ही रहेगा. खबर है के माराटा कल जंग के लिए तैयारी कर रहे हैं. अगर हमें जीतना है, तो हमें चौकोर व्यू रचना करनी होगी. और ऐसे आगे बढ़ना होगा. हमारा लक्ष किवल एक है, अफगान फौज के सबसे आगे होगा. उसे हाती दल की मदद लगेगी. उसके पीछे, बंदूक सेना, फिर घोड सवार, और सारे सैनिक सबसे पीछे चलेंगे. हमारा लक्ष एक ही होगा. अफगानों के बीचों बीच घुज कर, उन्हें तैस नैस करतेंगे. जी, शेमाद! मेरे बाई तरफ तेमूर, नजीब, सुलेमान और नवाब साब के दस्ते तहनाद रहेंगे. मेरे बाई तरफ शम्शेर, विठलविन्चुरकर, और दामाजी गायकवाले. ताय में शावली खान और वाहब खान, शहिंशा. मेरे बाई तरफ सेना का नेत्रित्व करेंगे, जंगो जी और मालहर राओ जी. हमेशा की तरह मैं पीछे से जंग पे निगार रखूँगा. एक दस्ता हमेशा मेरे साथ रहेगा. उनके पीछे होंगे. नाना पुरंदर, यश्वन पवार, अंता जी मानकेश्वन. रादक सिंग जी, आपकी 5000 की सेना मेरे लिए हमेशा तैनात रहेगी. जी, श्रीमान. और मैं बीचो बीच, अपनी हुजूराद सेना के साथ रहूँगा. सारिस्त्री परिवार, तीर्त्यात्री, और सेवक, इस टीले पर रहेंगे. और उनके सुरक्षा के लिए, सेना की छोटी सी तुकुडी तैनात रहेगी. अपने अपने सेनाओं के तैयार करो. जी, मलहाराओ जी, अगर हनों नहीं हो जाए, तो सारिस्त्रीयों को सुरक्षित स्थान पर पहुचाना, आपकी जिम्मेदारी है. काका, आपने सब को उनकी जगा बताई है. मैं कहां पर रहूँगा? मैं कहीं नहीं जा रहा हूँ. तुम वापस जाओगे विश्वास, पीछे के रास्ते से, कोई नहीं देख पाएगा तुम नहीं लड़ूगा. तुम नहीं लड़ोगे, तुम मेरी जिम्मेदारी होँ. मैं किसी की जिम्मेदारी नहीं हूँ. पूने में मा मेरी रक्षा करती. यहां पर शंपशेर काका और आप. मुझे अपनी माद रभूमी की रक्षा करने का असर कम मिलेगा? हम तुम्हारी रक्षा इसलिए करते हैं क्योंकि तुम एक पेश्वा हो. ठीक कहते हैं. लेकिन अगर आप मेरी रक्षा करते रहेंगे तो मैं पेश्वा कैसे बन पाऊंगा? मैं इस सेना का सेना पती हूँ. मैं लड़ूगा. ठीक है. तुम शंशेर और मेरे बीच मे रहोगे. एक हाती पर सवार. मेरे हाती के पास. लेकिन मेरी एक शर्त है. तुम कभे भी. अपने हाती से नीचे नहीं उतरोगे. क्षमा करा रहा है. पर तुम्हें देने के लिए आज मेरे पास के लिए है? कोड़ का पानी. तुमने पिया? आज मेरे भी. आज मेरे एक हुझे कोदरा है. रवधी, मजर मुझे कुछ हो जाए. आज मुझे कुछ हो जाये. मुझ से वादा करो, तुम सती नहीं जाओगे. भार्वती, भार्वती, वादा करो, तुम सती नहीं जाओगे. मुझ जाओछा रॉष मुझ सकता ह personnारा आका युझ सुम जाओगे. किल ऊंगये वादा रर्वती नहीं जाओगे. मुझ सकते तुम सिंएully利ं कि नहीं जाओगे. भार्वती, नहीं जाओगे. रहें चालम बनला के लाओगे. यहांुछा है वाओगे. बायो शो प्राइब शो चौने हो देक प्राइब हो था है भाईयों, अपने चारों तरफ देखिए, यह है हमारी हिंदोस्तानी सेना का चेहरा, इसमें हिंदू हैं, मुसल्मान हैं, अलग-अलग जादी के लोग, किसार, सब अपनी देश के रक्षा के लिए एक साथ एक जुट होकर खड़े हैं, तुम अपनी इस धर्ती के लिए लड लड़ रहे हो, लेकिन सबसे पहले, तुम अपने इसाथियों के लिए लड़ रहे हो, जो सेक्षिरों मिल चलकर आये हैं तो मैने साथ महीं पर, तुम यह साथ इस महीं पर, कंध है से कंध हा मिलाकर लड़ देए, और वह किस लिए? उस आक्रम अनकारी को रोखने के लिए ह हाश्रीमान्त! मैदानने अतरकर अब री पूरी सह कहीं गणा मैदान से उप्डब इमनी को भी पता लग जाए कि अभी तक छूमारे धर्दी मेपेड य उत्दा कने ही हुए है शीक LEE म्ठु शीक काश दूसे! और जहां तक हमारे अंदर के भूख नव है व्याम कि अजस्वान्य कोँ जें मिदाय को! हरा! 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 झाला! शरिमात विश्वात्राव पेष्वा, आदेशने! चाकॉर गीू रचनाव, ना रम हो! से लाव! अगे बार! अगे बार! जवाब दो! झाल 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 जातिर आदमी है उसने जोकोर वाली तर्तीब बनाई है हमें एद के चाद की तर्तीब बनानी होगी फॉरण के चाद की तर्तीब इंया बनाई है। हादी दाल आगे भार हम घको सकते हम यो को से आगे सकते ही क्त कर दो कर दो आगे बढ़ो आगे बढ़ रही है परकुर्दार अपनी तोपे दागो इन पे में भ दो में बड़ inflост अन्या। ार्व यूम कर दोकी कर दो देख ॥ाओं लागो झार नग्याः !! कर दो कर दो कर दो करradosे बढ़ आगे बड़े र Town इबराहिम गार्दी की तोपे आगे बढ़ती जा रही है, हम निशाना नहीं लगा पारे वहाद, एक काम करो, अपनी जंबूरक तोपो को उटो पे चड़ाओ, और फिर निशाना सादू जी, आली जा जी, युट के ओुपए चबूरक चाराओ आप झाले झाले टेदा जुटार भी चाले हैं प्रेटी प्रेटी तौब का सामना करना मुश्किल है। अबराहिम को जाकर बोला उनके गोला बारू के तंबु का ढूंडे और उसे उद्वास करें। जाओ! जी श्रीमाइ! जोहा भार! जी श्रीमाइ के संदेश है कि दुश्मन का गोला बारू का तंबु ढूंड कर उसे नश्च करना है। तोप्चियो! सारी तोपे! स्टी निकाई भाए! जोहिकाई उपर! ठाको! कि दूप Hemis सारी तोपे! हो एकाई भाए! कि दूँ। कि दूए जूत घ्लवए कि दूआ很 फजू जर्म वारु निए उला है. छिरम, तुमारा गॉला बारुट खतम हो गया है. अजर्ण लाँ. अन्देश वाहत. अबरहाइम को आकर लोगा हो. अधी और तौब को पीचे छोड़ के हमें आगे बढ़गा होगा. बंदूकतल तयार करे और आगे बड़े जी शेवन बंदूकों को आगे करो जी जी राव बंदूकर के लिए तयार हमले के लिए तयार तयार हुजूरादाल आगे बार हमला बंदूफ रगको यचर बंदू वह बंदू बंदू अज़ आई बंदू कर दो अचूचरा बख्वारा बारा बेंगा हिए वो पर बारा बार बारा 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 पर प्रहुर दिच सका है झाल झाल ऐसा लगता है कि मेरा खुदा भी उनके साथ है हमारे सिपाई मैदान छोड़ भाग रहे है तेमूर वासी दो दस्तों में बढ़ जाओ और इन भागोडे सिपाईों को मौत का डर दिखागर वापस लाना होगा कि रेगा है कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कोई बेदान छोड़के भागेगा रहे एक एक कपी सागर के खतम करूंगा वापस चलाओ इंसाब को जंग के भीचों भीच भी बेदो वाहब, जिसेल कानेशाना पीछवा सहजादे पे लखाओ. जी आने जाओ. प्राव झांटा जस है परूह भरूह म हम इंपार आटा जन्रूह जनी कर पीका कर दो कर दो कि अ अ अधाग कि अ अधाग हुआ तोब कि मैं अधाग कर दो कर दो कर ते हुट कर दो झाल झाल करिया झाल कर्टेart कर्टे झाल कि युगाइ हुआ है बेज़ एको अटूए बादे शुछूएर अजवार उने क्था एको एको फिर दूतूएर उन्यूँएर टीन है अरादक संजी